Hello guys, welcome back to my new videos में बात करेंगे bank nifty के बारे में। अगर आप लोग को ये लग रहा है कि आज आपने बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी छोड़ दी है तो आप लोग ये रेक्टेंगल देख सकते हो। इसमें आप लोग को क्लियर कट समझ में आएगा कि मार्केट कितनी रेंज में आज के दिन में मूवमेंट दिया है। क्लोजिंग काफ़ी ठीक ठाक है bank nifty की, because अगर आप देखोगे तो 50 पॉइंट डाउन क्लोज किया है अपने हाई से। बट the point is, कल हमारा nifty थोड़ा सा अच्छा रिकवरी किया था, bank nifty नहीं किया था, और आज के दिन में bank nifty रिकवरी अच्छा किया है, nifty रिकवरी नहीं किया है। बिल्कुल प्राइस एक्शन एकदम घटिया चल रहा है इस टाइम पर, जहां पर पैसा बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है फॉर श्योर। लेकिन हमने फिर भी कोशिश की अपने मेंबर्स का पैसा बनवाने की। आज के दिन क्या पैसा बना, क्या ट्रेड दिया था, सब कुछ मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूं, और कल का क्या प्लान है वो भी मैं आप लोग को बताऊंगा। तो ये रहा हमारा टेलीग्राम ग्रुप, फटाक से जाके ज्वाइन कर लीजिए। 1.3 के सब्सक्राइबर हैं, जाके ज्वाइन करना किधर से है आपको। तो जब भी आपको ज्वाइन करना है ना चैनल, तो हमेशा डिस्क्रिप्शन से जाओ, because fake channel भी ओपन हो रखे हैं। तो आप अगर गलत जगह लैंड कर गए और आपका लॉस हुआ तो भैया क्या ही मैं बोल सकता हूँ, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक से ही जाना। तो यहाँ पर मैंने सुबह प्रॉफिट जो हुए बता देता हूँ, 1183, उसके बाद 1026, उसके बाद 625, 1325, 6000, 1544, 1575, और यहाँ पे देख सकते हो, ये भी देख सकते हो। उसके बाद मार्केट में किस तरीके से एसएल हंटिंग हुआ आप देख सकते हो। विद इन अ मिनट 100 पॉइंट ऊपर, विद इन अ मिनट 100 पॉइंट नीचे। और यहाँ पर सबको मार्केट ने आ, जो कॉल में बैठे थे उनको भी निकाला, जो पुट में बैठे थे उनको भी निकाला। 3368, 1274, 975। Then उसके बाद मार्केट हमारा साइडवेज था। यहाँ पर मैंने आपको बोला था कि मार्केट फट सकता है 47,700 के ऊपर, और अगली ही कुछ मिनट में आप देख सकते हो क्या शानदार मोमेंटम आया, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 80-90 पॉइंट का, और डे हाई को रीच किया जो मैंने आप लोग को बताया। उसके बाद 25,000 का प्रॉफिट, उसके बाद 1932 का प्रॉफिट, उसका 3 PM का ट्रेड, बट आज एग्जीक्यूट नहीं हो पाया। एंड उसके बाद 1368 का प्रॉफिट। ये सारा प्रॉफिट है आज के दिन में। आपको जो ट्रेड दिया वो मैं बता देता हूँ आज के दिन कहाँ पर ट्रेड दिया था। Wait a minute, wait a minute. तो पहला ट्रेड मैंने दिया था आपको 47,500 के नीचे, लेकिन वहाँ पर से 20 पॉइंट नीचे गया क्योंकि बड़ा सपोर्ट था, तो वहाँ पर उसको नहीं तोड़ पाया। अगर तोड़ देता तो 100-200 पॉइंट का वहाँ पर रैली मिल जाता, लेकिन नहीं मिला। That is fine. मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि स्कैल्प करो और स्टॉप लॉस हमेशा छोटे रखो, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको ये समझाया कि मार्केट किस तरीके से ऊपर नीचे हुआ। Then उसके बाद 47,600 आपको लेवल दिया था मैंने, 50 पॉइंट का मूव डन किया इधर, 50 से 80 पॉइंट का मूव मिला था पहले ट्रेड के अंदर 47,600 के ऊपर। एंड जब मैंने आपको 47,700 दिया 11 बजे के आसपास, यहाँ पे देख सकते हो, तो आप यहाँ पे देखो क्लियर कट बोला है कि ऊपर टिकेगा तो डे हाई तक जा सकता है, और उसने डे हाई को रीच भी किया। तो इंपॉर्टेंट ये नहीं है, इंपॉर्टेंट है गाइस कि आपको क्या समझ में आ रहा है, ठीक है, किस तरीके से आपकी अप्रोच है मार्केट को लेके। मार्केट फुल ऑन साइडवेज है, ठीक है। उसके बाद भी आज बहुत लोग होंगे जिन्होंने लॉस किया होगा ज़बरदस्त तरीके से ओवर ट्रेड कर करके, ठीक है। एंड यही प्रॉब्लम है कि जब मार्केट अच्छा होता है आप थोड़ा पैसा कमा लेते हो, लेकिन जब मार्केट अच्छा नहीं होता है तो आप उससे चार गुना पैसा मार्केट को वापस दे देते हो ओवर ट्रेड कर करके। ज़बरदस्ती क्यों करनी है मार्केट के साथ? अगर वो नहीं दे रहा पैसे तो मत लो ना। एक दिन ट्रेड नहीं करोगे तो क्या ही ज़िंदगी में प्रॉब्लम आ जाएगी, कल कर लो ना। हर दिन ट्रेड करने लायक मार्केट नहीं है इस टाइम पर। यहाँ पर आपको एक चीज़ समझनी चाहिए, वेट समझाता हूँ मैं, एक सेकंड दो, एक सेकंड दो, ठीक है। यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे तो मार्केट ने यहाँ पे आपके एसएल लिए हैं, ठीक है। मार्केट में इतनी बहुत बड़ी शानदार रेड कैंडल, उसके बाद मार्केट वापस ऊपर गया, मार्केट ने कंफर्मेशन दिया यहाँ पे कि नीचे निकलेगा और फिर वापस से ऊपर चला गया, ठीक है। तो पहला हंटिंग यहाँ पे हुआ है, दूसरा हंटिंग ये कैंडल और ये कैंडल में हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगर आप ये बॉक्स को देखोगे तो बॉक्स के नीचे इसने ब्रेक डाउन किया, उसके बाद निकला भी अगली कैंडल में, तो जिसने स्कैल्प किया होगा उसका इस कैंडल में बना होगा पैसा, अगर स्कैल्प नहीं किया होगा तो मार्केट वापस ऊपर चला गया। तो इन चीज़ों को समझो कि मार्केट किस तरीके से आपसे पैसे ले रहा है। ये कैंडल ट्रेड करने वाली नहीं है, एक कैंडल ऊपर बन जाने से ट्रेड नहीं होता है, समझो। ये इतना विक बना रहा है ना मार्केट, ये विक बना रहा है ना मार्केट, इसमें ट्रेड नहीं होता गाइस, इसमें आपको अवॉइड करना होता है, ठीक है। अदरवाइज आप पैसा नहीं बना पाओगे। ऑप्शन बाइंग में मैं, मैं बार बार यही चीज़ बोलता हूँ कि आप सेफ साइड पे रहो, कम लॉस करो, बड़ा प्रॉफिट करने का ट्राई करो। लेकिन लोग क्या करते हैं, लॉस को बड़ा करते हैं, प्रॉफिट को छोटा ही रखते हैं या फिर करते ही नहीं है। जो बोलते हो ना कि मार्केट में मैं घुसता हूं तो मार्केट अगली डायरेक्शन में जाता है, वो इसीलिए जाता है क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि आपको यहाँ घुसना है, आपको यहाँ घुसना है, आपको यहाँ घुसना है, या आपको यहाँ कहीं घुसना ही नहीं है, ठीक है। हमने अपने मेंबर्स का प्रॉफिट यहाँ सुबह बनवा दिया था, सेफ साइड बनवा दिया, उसके बाद हमने ज़्यादा रिस्क नहीं लिया। क्यों? क्योंकि भाई प्रॉफिट को बचाना इंपॉर्टेंट है, प्रॉफिट को कल वापस से मार्केट में लगाना है ना। तो जब मुझे दिख रहा है कि मार्केट यहाँ साइडवेज है तो नहीं करोगे ट्रेड तो कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं ना भाई, समझो ना इस बात को। तो अब कल क्या कर सकते हैं, मार्केट ने बार बार रेजिस्टेंस लिया 47,800 के लेवल को, ठीक है। nifty का चार्ट आज निगेटिव है, bank nifty का चार्ट आज पॉजिटिव है। ये एक टेंशन वाली बात है, दोनों एक तरीके से सिंक नहीं हो रहे हैं, किसी को सिंक करना पड़ेगा, ठीक है। आइदर nifty सिंक करे या bank nifty सिंक करे। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक बहुत ही शानदार ये एक ट्रेंड लाइन आ रही है, बहुत ही शानदार। यहाँ पर ये आपको एक ट्रायंगल बनता हुआ नज़र आ रहा है और इसका ब्रेकआउट अगर होगा तो हमें बढ़िया ट्रेड देखने को मिल जाएगा bank nifty के अंदर। तो इस चीज़ को मार्क करके रख लो। कल के दिन अगर हम 47,800 ऊपर निकलते हैं तो 47,900, 48,000 ये लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं फॉर श्योर bank nifty के अंदर अगर हम कॉल साइड निकलते हैं। बट अगर नहीं निकलते इस, इस रेंज में कुछ काम नहीं करना है, 47,600 के नीचे ही हम पुट साइड में ट्रेड प्लान करेंगे।
आपका टारगेट रहेगा 47,500 एंड 47,500 निकला तो 400, 300, 200, ये सारे टारगेट पुट में हमारे बनेंगे। क्यों? मार्केट बहुत साइडवेज है, मार्केट बहुत रुका हुआ है, जिधर भी फटेगा अच्छा फट सकता है किसी भी डायरेक्शन के अंदर, हमको सिर्फ इंतज़ार करना है। यहाँ पर देखो जब मार्केट साइडवेज था, फटा तो क्या ज़बरदस्त फटा, ठीक है, कल हल्का फटा, बाकी का आज फटा, लेकिन फटा ना। सेम प्रोसीजर अभी भी हमारे लिए वैलिड है, लेकिन यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन आ गई है तो हमें लगता है कि ये इसका सपोर्ट लेके कहीं अपसाइड ना फट जाए, क्योंकि अपसाइड उतना बड़ा मोमेंटम आएगा उसकी गारंटी थोड़ी कम रहती है, क्योंकि पुट में हमेशा मार्केट तेज़ी से गिरता है, कॉल में हमेशा मार्केट धीरे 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 बढ़ता है। यहाँ देखो कितनी तेज़ी से गिरा, कितनी स्लो स्लो बढ़ा, और देखो कितनी तेज़ी से गिरा, साइडवेज हो गया, कितनी तेज़ी से गिरा, साइडवेज हो गया। तो पुट में पैसा बढ़िया बनता है हमेशा, तो मार्केट गिरेगा तो आप सब पैसा बना पाओगे, बस यही बोलूँगा आप लोगों को। बाकी तो आपको पता है, आप समझदार हो कि आपको क्या करना है। टेलीग्राम पर अगर आपको मेरा बताया हुआ पॉइंट ऑफ व्यू समझ आता है, समझ में आने लगा है तो ज्वाइन करिए, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। मैं वहाँ पर कुछ बताता हूँ, उसका मतलब ये नहीं है कि आपको वो लेना ही लेना है। आप सीखिए, समझिए, पेपर ट्रेड पर ध्यान दीजिए, क्योंकि अगर आप सीख जाओगे ना तो आप लाइफ में आगे कुछ कर लोगे। कॉल टिप्स के पीछे रहोगे तो आप आगे लाइफ में कुछ नहीं कर पाओगे, दूसरों के भरोसे पे रहोगे और उससे आप लाइफ तो नहीं काट सकते, ये बात ध्यान रखिए, ठीक है। तो इस बॉक्स पे ध्यान दो, इस ट्रायंगल पे ध्यान दो। कल के दिन बढ़िया मोमेंटम अपसाइड मिल सकता है अगर कुछ भी यूएस मार्केट पॉजिटिव रहता है। आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, टेलीग्राम को ज्वाइन, कमेंट सेक्शन में जो कुछ भी पूछना चाहते हो पूछो। बस ये मत पूछा करो कि कल गैप अप होगा गैप डाउन होगा, क्योंकि उसका कोई लॉजिक नहीं है। मैंने आपको पहले भी बताया बहुत सारी चीज़ों पे ये डिपेंड करता है। और स्ट्राइक प्राइस कैसे सेलेक्ट करना है वो थोड़ा सा सीख लो, आप पैसा धीरे धीरे बना लोगे मार्केट में। लेकिन अगर आपको स्ट्राइक प्राइस लेना भी नहीं आता है तो सच में there is a problem, पहले वो प्रॉब्लम को फिक्स करो तब वापस मार्केट में काम करो। Thank you so much, मिलते हैं आप लोगों को कल लाइव मार्केट में अपने टेलीग्राम के ऊपर। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाक से जाके ज्वाइन करो जल्दी।